पियम मोदी के अपील के बाद जनाता कर्फ्यू के समर्थन में पूरा देश हुआ लॉकडाउन, नीजी और पब्लिक ट्रांसपोर्ट के साथ ट्रेनें भी पूरी तरह से बंद महराश्ट्र के मुंबई में जनाता कर्फ्यू को मिल रहा है भारी समर्थन, मुंबई में सभी दुकाने बंद, सड़क पर नहीं दिख रहे हैं लोग कोरोना वाइरस की वज़े से अंतराष्ट्री फ्लाइट कैंसल कर दिये गए हैं और इसलिए मुंबई में अंतराष्ट्री एरिपोर्ट पर लोग बिल्कुल ही नहीं हैं, पहले यहां काफी भी रोती थी महाराष्ट्र के कुणे में लोग कर रहे हैं जनाता कर्फ्यू का समर्थन, पुलिस ने भी लोगों से की घरों में रहने की अपील, लौड स्पीकर के जरिये की गई अपील महराश्ट्रों के नागपुर में जनता कर्फ्यू का दिख रहा है असर सड़कें सुन्सान, अभियान को सफल बनाने के लिए लोग घरों में बंद तेलंगाना के हैदराबाद में भी दिख रहा है जनता कर्फ्यू का असर लोग अपने घरों में रहकर हो रहे हैं बंद में शामिल तमिलनाडु में भी लोगों न जनता कर्फियू को दौरान बंद की अपनी दुकाने चिन्नाई में सडकें दिख रही हैं खाली सभी सरकारी और नीजी बस सेवाएं पूरी तरह से बंद समिलनाड़ू के कोयमबटोर में जनता कर्फ्यू को देखते वे लोग अपने घरों में मौजूद कॉरोना से निपटने के लिए जनता कर्फ्यू को सफल बनाने में जूटे करनाठक के बैंगलूरू में दिख रहा है जनता कर्फ्यू का असर सडकों पर छाया सननाथा, बस स्टॉप, रेलवे स्टेशन और सार्वजनिक जगहें दिख रही है खाली घरों में रहकर लोग कर रहे हैं जनाता कर्फ्यू का समर्थन केरल के तिरोनन पुरम में जनाता कर्फ्यू को देखते हुए सडकों पर सननाथा रेलवे स्टेशन, बस स्टेशन और सार्वजनिक जगहों पर नहीं दिख रही भी जनाता कर्फ्यू को देखते हुए लोग घरों में और सडकों पर केवल तुरक्षा अधिकारी दिख रहे हैं दिली में कोरोना पर पुलिस की अनुखी पहल बाहर निकल रहे लोगों को फूल देकर घर जाने की दिसला कोरोना वाइरस को लेकर उत्तर प्रदेश की नोड़ा अथोराटी सतर्क नोड़ा में कोरोना वाइरस के पांच वोजितिव मरीज मिलने के बाद पूरे शहर को सेनेटाइज करने का काम किया गया शुद जनता कर्फ्यू की वज़ा से राची रेलवे स्टेशन पर सन्नाटा पसरा हुआ है चोकि ट्रेने कैंसिल है इसली स्टेशन पर बिल्कुल भीर नहीं है और लोग घरों में है राजस्तान के श्री गंगा नगर में जनता कर्फ्यू का असर देखने को मिल रहा है जिला मुख्याले सहिद पूरे शहर में सन्नाटा पसरा हुआ है उत्तर प्रदेश के मेरट में भी जनता कर्फ्यू का असर बस स्टेंड खाली नजर आया सड़कें भी सून सान बिहार के कई शहरों में जनता कर्फ्यू का असर सड़कों पर पसरा सन्नाटा घरों से बाहर नहीं निकल रहे लोग वाहनों की आवाजाही बंद रेलवे बस स्टेंडों पर सननाटा बीहर के पटना में सीम और गवलनर हाउस पर भी दिख रहा है जनता करफ्यू का सर सुनी पड़ी हैं सडकें पुलिस प्रशासन मुस्ते उत्तर प्रदेश के लखनव में भी जनता करफ्यू का दिख रहा है सर सडकों पर नहीं दिख रहे लोग लखनव में आज पेट्रॉल पंप भी बंद राजस्थान के जैपुर में जनता करफ्यू को देखते हुए दिख रहा है शहर में सननाथा सड़कें और बाजार खाली लोग अपने घरों में हुए बंद पशिम बंगाल के कोलकाता में भी सड़कों पर पसरा संनाथा जनता कर्फ्यू का बंगाल में मिल रहा भारी समर्थन एमर्जंसी सेवाओं को छोड़ कर सभी दुकाने बंद जन्डिगर्ड में भी जनता कर्फ्यू का भारी समर्थन पंजाब का लुध्याना भी पिया मोदी के जनता कर्फ्यू के समर्थन में बंद लोग अपने अपने घरों में बिता रहे हैं समय उत्तरी पुर्वी राजियों में भी जनता कर्फ्यू को भारी समर्थन गोहाटी में अपने घरों में कैद हुए लोग इमफाल में भी जनाता कर्फ्यू के समर्थन में हुआ लॉक्टाउन हिमाचल प्रदेश के धर्मशाला में भी जनाता कर्फ्यू को समर्थन लोग अपने घरों में रहकर पिये मोदी की अपील का समर्थन कर रहे हैं सड़क पर से प्रशात्निक अमला ही दिख रहा है। जनाता कर्फ्यू दोरान रेल्वे स्टेशन पूरी तरह बंद, भीड भाड़वाले दिल्ली और अनंद विहार रेल्वे स्टेशन भी जनाता कर्फ्यू के समरतन में बंद। इटली से 263 यात्रियों को लेकर दिल्ली पहुंचा एयर इंडिया का विमान, एयरपोर्ट पर सभी की थर्मल स्क्रिनिंग की गई, 14 दिन तक क्वरिंटीन किया जाएगा। आज शाम पांच बज़े ताली और थाली बजाकर कोरोना वरियर्स को कहेंगे शुक्रिया। यूपी के सीम योग्य अदितीनात भी घंटी बजाकर बढ़ाएंगे होसला। कहा कोरोना के खिलाप सामुही की लड़ाई। शाम पांच बज़े से पांच मिनट तक क्वरोना की लड़ाई में लगे डॉक्टरों, पुलिस वालों, मीडिया से जुने लोगों को दिया जाएगा धन्यवाद। पीम ने की है लोगों से थाली ताली और घंटी बजाने की अपील। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने लोगों से अपील की कि वे कोरोना वारस से साउधान रहें और घबराएं नहीं। पीम ने ट्वीट कर कहा कि ये बक्त डॉक्टरों और प्रशासन की सलाह मानने का है। देश में कोरोना वायरस की जाच करने वाली लैब की संख्या बढ़ा कर 111 कर दी गई है इसके साथ ती राजियों को भी नई लैब के लिए तैयार रहने को कहा गया है देश में कोरोना की बढ़ते मामलों को देखती हुए सरकार दक्षिन कोरिया से टेस्टिंग किट मंगाएगी इस टेस्टिंग किट से आसानी से कोरोना वायरस का टेस्ट किया जा सकेगा ओडिशा के मुख्यमंत्रे अमीन पतनायक ने 5 जिलों और 8 शहरों में किया लोगडाउन करने का अईलान ये लोगडाउन एक सब्ताह तक चलेगा शाहीन बाग के प्रदर्शन कारियों ने पीम की आल जनता कर्फ्यू की अपील को ठुगराया प्रदर्शन कारी सेनेटाइजर और फेस मास्क पहन करकर रहे हैं प्रदर्शन बाबरी मस्जित के पक्षकार रहे एक बाल अंसारी ने शाहीन बाग प्रदर्शन कारियों के रवये पर उठाये सवाल कहा कोरोना से पूरी दुनिया संकट में है इसके बावजोद कुछ लोग घीड में हो रहे हैं शामिल संजे गांधी PGI में भरती कनिका पर निदेशक डॉक्टर धिमान का आरोग इलाज में नहीं कर रही है सहयोग पेशेंट के जगा स्टार जैसा कर रही है वेवहार सब स्ट्रेस सुविधाये दी गई है कोरोना वाइरस के संक्रमन के बीच हर्याना के गुरुग्राम से अच्छी और रात भरी खबर मिदानता स्पताल में कोरोना पेड़ित 14 विदेशी मरीजों में से 13 ठीक सभी हैं इटली के रहने वाले मदरास हाई कोड के जज जस्टिस एस एम सुबमनियम ने अपना एक महीने का वेतन सियम रिलीफ फंड में दान देने का किया अईलान कोरोना वाइरस से प्रभावीत असंगरित शेत्र के मजदूरों की मदद के लिए पहल कोरोना को देखते वे बिहार के पटना के पावापूरी का जैन मंदिर बंद कर दिया गया इसके अलावा मंदिर को सेनिटाइस किया गया 31 मार्च तक बंद रहेगा मंदिर मुंबई में 31 मार्च तक पेट्रॉल पंप अब सुबह 7 वज़े से लेकर शाम को 7 वज़े तकी खुलेंगी कोरोना वाइरस के खतरे को देखते वे पेट्रॉल पंप मालिकों का फैसला महाराश्ट्र के नातिक में कोरोना वाइरस के मदे नजब जारी किये गया देशों का उलंगन करने पर पुलिस ने 37 लोगों के खिलाब केस दर्च हिया इनमें से 35 केस गयर कानूनी तरीके से कठा होने और दो अफवाह फैलाने से जुड़े मामले हैं कोरोना से निपटने के लिए भारत की पहल पर शुड़ हुए एमर्जेंसी फंड में अफगानिस्तान और निपाल सरगार ने 10-10 लाख डॉलर दान देने का की आईलान इससे पहले भारत एक करोड और भुटान ने एक लाख डॉलर देने की खोशना की है केंदर सरकार के मुताबिक देश भर में 1700 से ज़्यादा लोगों को क्वेरिंटीन में रखा गया है कोरोना संग्रामित और संदिग्धों के लिए अलग-अलग कैम्प बनाए गए हैं उत्तर प्रदेश के मिरजापुर में भी एक मुस्लिम परिवार ने जनता करफ्यू को देखते वे बेटी का निकाह शनिवार को साध्गी के साथ किया आज होना था यूती का निकाह उत्तर प्रदेश के कौशांबी में भी दो परिवारों ने एक दिन पहले ही शादियां कर ली परिवार वालों ने कहा कि वे जनता कर्फ्यू का समर्थन करते हैं इसलिए शनिवार को शादियां कर दी गई मध्य प्रदेश में नई सरकार की गठन की तेयारियां तेज कल हो सकती है बीजेपी विधायक दल की बैठक, 24 मार्च को सरकार बनाने का दावा पेश कर सकती है बीजेपी, 25 मार्च को हो सकता है शपत ग्रहेंड माध्यप्रदेश के भुपाल में सिंधिया समर्थक नेताओं ने शिवराज सिंग चौहान से की मुलाकात, बीजेपी पर जताया भरुसा, कमलनाथ सरकार पर लगाया आरोप, बोले नहीं हो पा रहे थे विकासगारिया कॉंग्रेस के पूर्व बागी विधायक बीजेपी में आये, बीजेपी अध्धक्ष जेपी नडड़ा के घर पर सभी ने पार्टी के सदस्ता ग्रहन की जोति राधित सिंधिया ने किया ट्वीट, कॉंग्रेस से बीजेपी में आने वाले सभी 22 विधायकों को मिलेगा टिकट हर एक के सम्मान की रक्षा होगी 36 गड़ के सुक्मा में नकसलियों के साथ मुढ़ भेड में 14 पुलिस वाले जखमी, 13 लापता, बुलेट प्रूफ जैकेट पहने 300 नकसलियों ने किया हमला 36 गड़ के गरिया बंग के सूपे बेड़ा में किड़नी के एक और मरीज की मौत करीब 6 महिने से डिकिया सप्ताल में चल रहा था इला कुरोना एलर्ट की भेड चढ़े आजम खान के भी मुकदमे, अब 30 मार्च के बाद होगी सुनवाई, रामपुर कोर्ट हुआ बंद, सिर्फ अर्जेंट मामले सुने जाएंगे तिलंगाना के मुलुका जिले के विंगटापूरा में मजदूरों को लेकर जा रहा ट्रेक्टर पल्टा, हाथसे में दो मजदूरों की मौत, 10 मजदूर गंभी रूप से घायल